कर्म किए जा, fal ki chinta mat karo. मतलब क्या? अपनी लाइफ को खराब कर लो और फिर ना यहां के रहो ना वहां के रहो और कॉन्फिडेंस की धज्जियां उड़ जाए। कोई तुमसे पूछे हाँ भाई क्या किया तुमने? कुछ नहीं किया, तैयारी करी। उस तैयारी से क्या होता है? कहीं जॉब इंटरव्यू में जाओ, जाकर के बोलो मैंने तैयारी करी, तो किस काम की है वो तैयारी अगर नहीं हुआ तो? और जब होने की पॉसिबिलिटी ही इतनी कम थी तो उस रास्ते पे गए ही क्यों? fal ki chinta सिर्फ उस हद तक करो जिस हद तक वो रियलिस्टिकली पॉसिबल है, और उस फल के ना मिलने की भी एक गुंजाइश छोड़ दो, बट पहले कैलकुलेट करो। ये हम नहीं करते हैं, जिस वजह से गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि किसी के भी चाहने से कुछ नहीं होता है। ये जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन की पूरी की पूरी दुनिया है ना, इसने बहुत गंद मचा दिया है। मतलब क्या आप लोगों के माइंड में भर दिया है कि अगर आप बैठ करके कुछ भी सोचते रहोगे या कुछ चाहोगे तो ये पूरा ब्रह्मांड लग जाएगा आपको वो चीज दिलाने में। मतलब ब्रह्मांड तो वेला है, आप ही के लिए काम करेगा, उसके पास में और कोई तो काम धंधा है ही नहीं, सिर्फ आप ही हो, क्योंकि आप चाह रहे हो।
मैनिफेस्टेशंस वगैरह।
और आप हो कौन जो आप चाह रहे हो तो ब्रह्मांड आपके पीछे लग जाए? अरे आपके चाहने से आपके घर वाले कुछ नहीं करते, आपकी घरवाली कुछ नहीं करती। तो इस गलतफहमी से बाहर आ जाओ कि चाहने से कुछ होता है। Whenever you are doing something, पहले कैलकुलेशन करो कि ये होने की पॉसिबिलिटी क्या है, ये नहीं होने की पॉसिबिलिटी क्या है। फिर दोनों को कैलकुलेट करके और दोनों को कंसिडर करके कि अगर हो गया तो क्या होगा, नहीं हुआ तो क्या होगा, फिर एक स्टेप उठाओ। तो एक्चुअल में fal ki chinta करने की आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपने दोनों फल को अकाउंट में ले लिया है, अच्छा फल भी बुरा फल भी। बट अगर आप इसको इस तरीके से सोच रहे हो कि मैं बस मेहनत करता चला जाऊंगा या मेहनत करती चली जाऊंगी और जो भी होगा उसकी मैं चिंता नहीं करूंगी, तो that is not the right way to work. आप लोगों की प्रॉब्लम क्या है स्पेशली इस एज ग्रुप में, कि ये क्लियर नहीं है कि एग्जैक्टली हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है, दोनों ही क्लियर नहीं है। तो कोई भी आकर के कोई भी आपको, आपके पेरेंट्स को ऐसे सपने दिखा देता है या इस तरीके से ब्रेन वॉश कर देता है जो आपको पता भी नहीं लगता है। ऐसी ऐसी वेब सीरीज बन गई है जहां पे इतना ग्लोरीफाई किया जा रहा है कुछ प्रोफेशंस को कि वो डिजायर्स आपके अंदर पैदा हो जाते हैं। फिर आप किसी ऐसी रेस में भाग रहे होते हो जहां पे उस रेस को जीतने की पॉसिबिलिटी ऑलमोस्ट 0% है। फिर आपके घर वाले आपको कह रहे हैं कोई बात नहीं, तुम करते चले जाओ, एक अटेम्प्ट, दो अटेम्प्ट, चार अटेम्प्ट, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, हम बैठे तो हैं। अरे जो उस इंसान का मॉरल डाउन होगा, जो उस इंसान की जो सेल्फ एस्टीम है, सेल्फ कॉन्फिडेंस है, उसकी धज्जियां उड़ेगी, उसका क्या? उसका जो टाइम खराब हुआ 4-5 साल, उसका क्या?
उससे तेज भागने वाले बहुत सारे नजर आ रहे हैं, फिर भी उसको भगाए चले जा रहे हैं और वो भी भागे चले जा रहा है, भागे चले जा रही है। और फिर क्या डायलॉग चेप रहे हैं वहां पर जाकर के कि कर्म किए जा, फल की इच्छा मत कर। मतलब क्या, अपनी लाइफ को खराब कर लो और फिर ना यहां के रहो ना वहां के रहो, और कॉन्फिडेंस की धज्जियां उड़ जाए। कोई तुमसे पूछे हाँ भाई क्या किया तुमने, कुछ नहीं किया, तैयारी करी। उस तैयारी से क्या होता है? कहीं जॉब इंटरव्यू में जाओ, जाकर के बोलो मैंने तैयारी करी, तो किस काम की है वो तैयारी अगर नहीं हुआ तो? और जब होने की पॉसिबिलिटी ही इतनी कम थी तो उस रास्ते पे गए ही क्यों? बहुत लोग ये भी बोलते हैं, कहते हैं सर अगर ये ना करें तो क्या करें, हमारे पास तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। अरे तो बूढ़े हो गए हो क्या, अस्सी साल के हो गए हो, बीस बाईस साल के हो नहीं, बोलते क्या हो कि सर हम और क्या करें अगर ये ना करें तो। अरे अपना कुछ क्रिएट करो, कोई प्रॉब्लम एक्चुअल में जो है इस दुनिया की उसको सॉल्व करो। अगर इस एज में नहीं करोगे तो कब करोगे? बट आपको कोई अपने बेनिफिट के लिए बड़े सही तरीके से यूज कर रहा है, जिसमें वो लोग इतना कमा रहे हैं आप सपने में भी नहीं सोच सकते। आपको कोई भी बड़ा सा सपना दिखाया जिसको सुन करके आपके अंदर गूजबम्स आए और फिर कहा कि ये है वो रास्ता, आ जाओ हमारी एकेडमी को ज्वाइन कर लो। और एक बार में किसी का नहीं होता है, देखो उसका भी पांच बार में हुआ था, तो चार पांच बार तो सोच करके ही चलो, और आठ दस लाख रुपए तो लगेंगे ही लगेंगे। तो अगर दस लाख रुपए उन्होंने आपके जैसे दस हजार बच्चों से ले लिए तो कितना पैसा हो गया उनके पास में? एक हजार करोड़। और ये जो दस हजार बच्चे हैं जिनके पास से दस दस लाख रुपए गया, उनके लिए उस दस लाख की वैल्यू क्या थी? कहां से आया उनके पास में? किसी ने लोन लिया, किसी ने अपना खेत बेचा, किसी ने अपना घर गिरवी रखा, लेकिन उससे उस आदमी को कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके लिए आप सिर्फ एक नंबर हो। मान लो कुछ बच्चों का हो भी गया, और वो तो होना ही है, अरे लॉटरी टिकट में भी किसी ना किसी की तो निकलती है, तो कुछ का हो गया, बाकी उसमें से बहुत सारे बच्चे, मानो हजारों लाखों बच्चे डिप्रेशन में चले गए। उनकी बात क्यों नहीं होती है कभी? ये क्यों नहीं बोला जाता आने वाले पांच साल बाद हो सकता है तुम भी उनमें से एक हो, क्योंकि उसकी पॉसिबिलिटी ज्यादा है। बट ये बातें कभी नहीं करी जाती। और ऐसी बातें कोई करता है, नेगेटिव बातें मत करो, पॉजिटिव बातें करो। जैसी दुनिया आप लोगों को दिखती है ना, वैसी है नहीं। सबने मास्क लगाए हुए हैं तरह तरह के, उस मास्क के पीछे हर एक का अपना एक मोटिव है। उस मोटिव को पूरा करने के लिए आप लोगों को यूज किया जाता है। फिर ऐसी बातें करी जाती है कि कर्म किए जा, फल की इच्छा मत कर। ऐसी जगह का जो माहौल होगा वहां पर ओवर ऑप्टिमिज्म होगा, वहां पर ऐसी ऐसी बातें होंगी जिससे कि आप लोग हिप्नोटाइज हो जाओ, ब्रेन वॉश्ड हो जाओ पूरे तरीके से, आप और आपके फैमिली मेंबर्स, और बस जैसे घोड़े होते हैं ना, यहां पे वो लगा दिया ना, इधर देखो ना उधर देखो, बस भागते रहो। और इतनी सी बात आप लोगों को समझ नहीं आती है कि अगर किसी आउटकम के पीछे आप बहुत मेहनत करते हो बहुत सालों तक, और अगर वो अचीव नहीं होता है तो आपके अंदर एक गिल्ट आ जाता है, रिग्रेट आ जाता है, ये दुनिया से आप आंखें नहीं मिला पाते हो। कोई भी आपको मिलता है तो वो आकर के आपको इस नजरों से देखता है कि आप एक फेलियर हो, एक लूजर हो, तो जिंदगी भर के लिए आपके ऊपर एक ठप्पा लग जाता है। तो ऐसे रास्तों पर चलते क्यों हो? इतने, क्या वर्ड यूज करूं, इतने वो क्यों हो? <laughs>